वहाँ पर अच्छे-ची बिल्डिंगे हैं, वहाँ पर जाने से हम पवित्र हो जाएंगे और हम भक्ति को प्राप्त करेंगे। ब्रह्माण बुराण में कहा गया है कि तीनों लोकों के सारे त्रिश स्थानों के यात्रा करने के सारे फ़ल्ट मतुरा की पवित्र भूमी के स्पर्स मात्र से राप्त किये जाते हैं। और एक सास्त्रों में कहा गया है मतुरा की भूमी के श्रवण, स्मरण, महिमागान, वांचा, दर्शन या सपर्स मात्र से मनुष्यों की सारे इच्छें पूरी हो सकते हैं। सारे इच्छें पूरी हो जाने का मतलब क्या है कि कोई इच्छा नहीं रह गया। सारे इच्छें पूरी हो जाने का मतलब क्या है, सारे इच्छें पूरी हो जाएगा। सारे इच्छाओं से आप बहार निकल जाओगे और भगवान की सेवा में आप लग जाओगे। आगे बताया गया है कि भक्तों की सेवा करना है। पद्वकुराण में वैश्णों या भक्तों की सेवा की प्रसंसा की गई गई है। इस पुराण में सिर्जी पारवदी से करते हैं, ये पारवदी पूजा की अनेक विदिया हैं, किन्तु इसमें से परम पुरूष की पूजा सर्वस्ट रिष्ट है, किन्तु भगवान की भी पूजा से बढ़कर उनके भक्तों की पूजा रहे हैं। स्तिमत भावतम की तीसरे स्कंद में बताया जाता है, मैं भक्तों का निष्ठावान सेवक बनना चाहूंगा, क्योंकि इनकी सेवा करने से भगवान के चरण कमलों की अनन्य भक्ती प्राप्त की जा सकती है, भक्तों की सेवा समस्त भावदिक संतापों को कम करने वाली है और पतिकवन, भक्ति, प्रेमुखण्य बताते हैं, हमारे यसी बाल भक्त नहीं है, भक्ते संती सेवा कर पाएं, यभक्ते संती सिवां में जूरे हुए हूँए हूँखक्तों के सिवा का मौका ढूंड़ना, इसलिए जब कोई बड़े भक्त आते मंदिर, संती खरक्ते महां कर Colonies के और सुरकती लजाने का प्रयास करते दो कि तुसटी होजाए कि भगवान प्रसन हो जाए अभी हम डाय ₹श्टिय नहीं करनी चाहिए बाया वाया जाना चाहिए डाय आपराद होता है अभी बढ़ा वेक्त तुट्टेव परसान आसिस्टंट रहे ना कि रहते हैं प इंको किस्टने वेगिने बज़े marketing क्या है वंप्सकर रहता है जैसे भग्वान के जो भग्त हैं उनको अंको सब पता रहता है तो उनकी सेवा करेंगे वह सेवा जिए है इसलिए हमें हमेशा भग्वत्रान के भक्तों की सिवा करने का प्रयास करना चाहिए जिनके शरीर पर संक चक्र गदा एवं पद्मक के चिन्ह रुपी तिलप लगे रहते हैं कि अच्छ बनादे ना लूग अच्छ ने कुछ टैटू बनाते हैं तो यहां पर खाता है कि ऐसे चिन्ह बनाने चाहिए अगर बनाए नहीं है तो पवित्र चिन्ह बनाएए नहीं के गल्फेंड का बईफेंड का नाम लिखा आजकल वहमारे कुछ नर्सिंग स्टाफ है तो बहुत बढ़ा शीवजी का बहुत बड़ा टैटू लगया तो शीव बनाए तो बदे बड़े भगत लगते नहीं पेले गल्फेंड का नाम लिखा था इसलिए टैटू उसम बनाना नहीं चाहिए अगर बनाना की इच्छा है तो भगवान का नाम लिखना चाहिए नहीं के ऐसे भोतिक जगत के लोगों का नाम ठीक है तीलक लगे रहते हैं और जो अपने सीरपल तुलसी दल धारान करते हैं कि यहां पे तीलक में आता है ना तुलसी दल लिखता है यहां पे तुलसी दल है और यह क्या है उपर है वग वगवान के चरण ऱोनक सीरपल ग्रहन करना चाहिए निए च्छा आज प्सक्री नरूब तलोगों ने ऐसे अच्छिवादे अलंकुरूत रहते हैं उनका एक बार भी दर्शन करने से दर्शक सारे पाप कर्मों से मोक्त हुए इसलिए आप लोगों को निवेदन करता रहता हूं कि मेरे पाप कर्म चले जाए आप लोग सब ऐसे करके आएंगे तिलत करके आएंगे खंकी माला पहन के और मैं आपको आपि में आगे बढ़ सकते हैं तो यह सब पहने के हम आएंगे तो पाटी कम उडाये करते हैं लेकिन दूति कुर्था पहनेंगे ऐसे मैं सब पहन कर नहीं चाहता हूं तो वहां का कारे कलाप अलग है यहां पर भूक्ति का कारे होता है तो इसलिए में एधिश्म करने का नंबर आ गया तो वूलेंगे आपको ड्रेस पर आथा एधिंश्य तो नहीं आता है तो लेका जन्म और उब जाओ आप लोग और सीख लो आप इसलिए हपते में काद बार क्या करना चाहिए पुरसा प्रैक्टिस मैं इसकों जोइन करने के बाद काफित पांच साल के बाद धूती पेनना सिखा तो मुझे भी नहीं आता था तो सरम आवेशे उपे नहीं तो आप जोती पेनना तो मिल सकते हो पिर वो इच्छा थी महाराज को मिलने की प्तिचारू महाराज आये ते उससे में तो सीख गया मैं तो एक दिन तो लाना पड़ेगा ना कौन से माता है जिनको साड़ी पेनना नहीं आता है सीख लो भी राप समय है अभी आपके बास और किते लोगों को धोती पेनना नहीं आता है एक दो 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 तीन लोग है न सीख लो आप पुन्ना प्रभू सिख वाड़े जो पाचर पाचर आया तमें सिखी ले जो तो थोड़ा वेला ही ज़ा है यहां कर पैरी लेवा हो तुमने नावर्द तो कि आइंक्धास कम लगती है के अभी कम लगती है तो यह उनका दर्शन करते हैं तो हम पाप करमों से मोक्त हो जाते पौत भागत अंगे परतम शुकंद में कहा गया है ब capac के पास जाने उन्के चरण कमल चुने या उन्हें आसन देने से मनुश्य सारे पाप कर्मों के फलों से मुक्तर हो जाता है पाप कर्म वही कर्म है जो हमें भगवान की भक्ति को अपनाने से रोकते हैं कोई भी चीज है अच्छा कर्म है या बुरा कर्म है जो हमें भगतिक जगत से बाहता है उसको अगर आप नवोल ले, या पाप गोल ले, लेकिन अगर वो आपको भगवान की भक्ति से रोक रहा है तो वो है पाप ही है, पॉसिटीव कर्मा या नेगिटीव कर्मा जो भक्ति से दुर लेके जा रहा है को कि पुन्य कर्म को भोगने के लिए फिर से यांपे जन्मा लेना पड़ेगा, पाप कर्म को भोगने concern लेना पड़ेगा, तो वो सब चीजे आपको क्या कर रहे हैं भोुतिक जगत से बंदन में डालती है, लेकिन जब आप सारे कर्म भगवान की प्रसंता के लिए करेंगे तो धीरे-धीरे वो कर्मों का बंधन आपको नहीं लगेगा इसलिए हमें ऐसे करेंगे तोड़ा और पुन्य हो जाएगा और अच्छा प्राप्त करेंगे उसके लिए प्रयास नहीं करना चाहिए जो भी है आपका नियत कर्म है वो भगवान की प्रसंता के लिए करना चाहिए तो उसको और कर्म बुला जाता है सकर्म यानि कि कर्म जो नियत कर्म है वी कर्म मतलब जो विपरीत कर्म है जो सास्तर में नहीं बता है उससे विपरीत कर रहे है और कर्म मतलब जो भी आपका नियत कर्मा है वो भगवान को प्रसंद करने के हितु करते हैं लेकिन उसके फल को आप भगवान को अरपन करने का प्रयास करते हैं अपने भोग के लिए नहीं करते हैं तो उसका फाइदा क्या होता है , आपको बंधन नहीं लगता है, तो जय से आप जॉब करेंगे , लेकिन भगवान की प्रसंता के लिए करेंगे , छॉं न con वो जौब करते हुए आपकी चेतना क्या होनी चाहिए भगवान की प्रसनता होनी चाहिए आप खाना पका रहे हैं तो वो क्या होना चाहिए भगवान को भोगरपन करना है भगवान इससे प्रसन होगे उसके बाद प्रसाथ तो प्राप्त होगा है आपको ऐसा चिंदा मत करो प्रभुजी ने बुला है सब दे देना आया तो मदब अपने को कुछ मिलेगा नहीं है आपको ही मिलेगा लेकिन वह जब कार्य करते हैं तब आपकी चेतना है वह भगवान के अंदर निवेशित कीजिए उसके बाद जो कर्म में जो रिजर्ट आएगा वह निस्पाफ हो जाएगा उसमें कोई रियक्षन नहीं हो गया तो यहां पर क्या पता है कि आपको पाप कर्मों से मुक्तगर देंगे कि इसमें कोई संसय नहीं है यहां तक कि ऐसे वैश्णाव के कारेकलापों के इस मरण से ही अपने परिवार सही सुद्ध हो जाता है तो फिर उनकी प्रत्यक्ष सिवा करने के विश्य में क्या काल जाए जैसे भी नंसिया अर्तिक दीख प्रभू बोल रहे थे तो ऐसे प्र कि इसलिए भागवदम का आध्यों करना अति आवश्य आधिपुराण में शाक्षा भगवान को सम्मोधित करते हैं यह पात जो अपने को मेरा भक्त बताता है वो मेरा भक्त नहीं है, जो अपने को मेरे भक्त का भक्त बताता है, असल में वही मेरा भक्त है, वो में भगवान की डायरेक्ट सिवा का प्रयास नहीं करना जाहिए, जैसे भगवान की रास दिला है, तो वहाँ पे रादारानी भगवान के साथ रास दिला करते हैं, तो बाक मन्जरी का मन्जरी का मतलब क्या है ऐसी बाली का है जो यूती नहीं लेकिन जो भगवान की जो सेवा है जो गोपियां कर रहे है उसमें उनकी सेवा कर रहे है अभी ये पुश्तक लिखा आए तो प्रोभवा इतने इसने इतना सॉलिड बदा सकते हैं जिसने देखा हुआ है और उनको कुछ नहीं करना है उन्होंने जो बताया है उसको स्रद्धापुरु वक पढ़ना है और स्रद्धापुरु पढ़ेंगे तो हमें भी कॉन्फिडेंस आ जाए है लेकिन पढ़ेंगे नहीं तो सुनना तो चाहिए सुनेंगे तो क्या होगा घर पर जाके पढ़ने की इच्छा होगी और जब आप पढ़ेंगे तो फिद्रवसत बताते हैं आधोरभण भगण सरद्धा सबसे इंपोर्टंट है सबसे कले स्रद्ध होने चाहिए, सद्ध होगी तो क्या होगा? सादू Shang कोगा! जैसे हम सब लोग मिले वए बक्तों के शंग में आएंगे सादू to Shang क्या होगा? भजन होगा, करते हैं आज MARK समी के भजन करते हैं उसके बाद प्या होगा है अनर्थ निवरूति होती होती है हमारे अंदर काम प्रोध और बहुत काफी अनर्थ है वो धीरे-धीरे कम होगी वो एक दीन में तो ऐसा नहीं है कैसे उसकी विधी क्या है चेत्यदर्पन मार्जन अवे कृश्ञन ऋधीरे कृष्ञ नुढ़े लिए अभी से कुछ पुराने किसी के घर में रहेंगे अभी सबके घर में नहीं है तो अभी तो अभी तो ऐसा नहीं है ना समकता हुए रखते हूं स्टिल नहीं स्टिल के वाटे विशल चमक है और इजनल नहीं है आगे बताते हैं कि कोई भी व्यक्ति भगवान के बाद सीधे नहीं पहुँशना चाहिए इसलिए वैस्टव आचार पद्दती में मनुष्य का पहला करता है कि किसी भग्त को गुरू के रूप में स्विकार करना और तब उनकी सेवा करना होता है तो यहां पर रखवाजी बताते हैं कि गुरू कि अलब जो अपको खिकार करेंगे तो कि दीरे-दीरे गुरू आपको आपके लेवल के सेवा में लगाएंगे तो दीरे-दीरे आपकी सुधि बढ़ती जाईगों कि जैसे हमारे जैसे लोग है मूं आपको ज्यान देखे रास्ता दिखा सकते हैं और दावद चेतन अप्र जो आपको भगवान की साथ संबंद प्रस्थावित करने में सहाई करते हैं उनकी द्वारा आप उनके शीवा करके उनकी मारदशन में उनके वचनों का पालन करके आप भगवत पड़ती कर सकते हैं स्रिलारूप गोष्वामी कहते हैं वक्ति इसाम उसिंदू में विवल सास्त्रों से दिये गए सारे उद्धरन महान आचार्यों तथा भगवद भक्तों को माल्या है या देखिंगे में पुस्तत में प्रूहअज शास्त्रों के जो रेफ एक इसे उसके बता रहे हैं ने आरदिया Akurang से बता रहे हैं अपनी कोई बात नहीं कि बता रहे हैं अपने पद के अनुसार भगवान की सेवा। पद्मकुरान में कहा गया है कि मनुष्य को चाहिए कि अपने आर्थिक स्थिती के अनुशार विभिन्न उत्सवों को संपर न करें और व्यक्ति को चाहिए कि भगवान के विभिन्न उत्सवों एवन समारोह में अवर्श्य मनाएं कि यहां मंधीर में काफी बड़े बड़े उत्सव होते हैं तो हम यहां वी हमारे इसाब कहना ब्रॉश्य मास्टमी है रामनोमी है लिपावली है वैसे जहां भी भगवान का महत है और आचारियों के जो उस्व है सब उनको हम भनाने का प्रयास करते हैं कार्दिक में भक्ति करना इन सर्वाधिक महत पुपन उस्व में से एक है उर्जवरत जो कार्दिक यानि की अक्तूबर नमेंबर मास में मना जागा है इस उत्सव में विशेश तया भुंदावन में दामदर रूप में भगवान के अर्चा विग्रत की पुजा का विशेश कारेक्रम हुद है तो हम उसको फॉलो करते हैं एक महिना पूरा दामदर लिला उसको दामदर रश्टर कम करत होरा ऑक्ष्टों के घर पे जाते हैं दीक दान करते हैं अथ्टकून करते हैं कि पूरे माता यसुत द्वारा कृष्ल को जाता है कि जिस प्रकार 28 प्रिय magistर 15abenिकोन कर दो तो जैसे एकका दस एकका सो एकका लाक ऐसे हो जाता है आपको भक्ति करते हैं उसका अनेक गुना फ़ल मिलता है मतलब आपका जो फ्लीनिंग प्रोसेस के वह फास हो जाता है चेतना हमारी सुद्धिकरन फास हो जाता है कार्टिक मास में उर्जवरत के समय मतुरा में भक्ति करने के विशे संस्तुती की जाती है कि अज्विस्क प्रड़ा का पारण करने हैं वह एसी में। पूरे का रतिक करने केुभिष्य और अच्छे से उठीरों रूप से भक्तिका अर्ण करने हैं। पद्वापुरान में कहा गया है कि भगवान भक्त को मुक्ति या भगतिक सुटों दे सकते हैं किंतु भक्त गण आर्थिक मास में मतुला में रहता कुछ भक्ति कर लेने पर ही भगवान की सुद्ध भक्ति काप पड़ना चाहते हैं दो चार प्रकार के लोग भगवान के पास आते हैं आर्थ अर्धा ती जिग्यासवर ग्यान को एसे तकलिफ है जिसको पैसा चाहिए ज्ञान चाहिए वो सब चीज़तों भगवान आराम चे दे दे लेकिन भक्ति सबको नहीं प्राफ्त होती है है कि बते जाता है कि गुरुफ्रिष्ण प्रसाद पाएं भक्ति बता धी जो भक्ति का भी जह प्राप्त होता है किसकी पुर्पा से गुरूफ्य और कृष्टन की कुर्पास Krips obs describes और दोनों फिर भक्ति में हमें आगे बढ़ने के इंदर मदद करते हैं कि तार्पले है कि भगवान उन सामाने व्यक्तियों को भक्ति नहीं प्रदान करते जो भक्ति के विशाई में निष्ठावान नहीं है कि इन्टू ऐसे निष्ठा रहे व्यक्ति भी यदि कार्थिक मास में विशेश तया मतुरा मंडल में रहतार विद्धी पूर्वग भक्ति करते हैं तो उन्हें भगवान की व्यक्तिकत सिवा फ्राप्त होती है भगवान की लिला संबंदी उस्वों को मनाना वाईश पुराण में भगवान के प्रागटे दिन यानिके जन्मदिन पता हुंके अन्य दीव्य लिलाओं को उस्वों रूप में मनाने के विश्रे में यह हका हो जाया हे जनारदन हमें बतलाएं कि आपकी माता देव की देवी ने आपको किस दिन जन्म दिया यह आप हमें यह बतला दें तो हम इस तीती को महत्सों मुनाएंगे यह केसी के सन्हारक हे केसव हम आपके चरण कमलो उपर उन रुपेन सरणागत है और हम उस्वों के द्वारा आपको केवल प्रसन्द करना चालते हैं तो यहां पर क्या बताते हैं कि भगवान की तुब लिला हैं बगवान चौथे अधियार के नौवे समें बताते हैं जन्म कर्मचा में दिवियम, मेरे जन्म और मेरे कर्म दिवियम, एवं यो वित्ती तत्वत हैं, जो इनको तत्व से जानते हैं, यक्ता देहम ये देर त्यार करके पुनर जन्म, नईती मामिती, दूसरा जन्म नहीं लेना पड़ेगा, तो भगवान अर्जुन को आस्वस्त और यहां पर वही चीच बताते हैं कि भगवान के जो अलग-अलग लीलाएं हैं, उसको समझना चाहिए और उसको पुछसों के रूप में करना चाहिए, आगे बताते हैं कि अत्याधिक वक्ति पुर्वक्त अच्चा मिग्रख की सेवा करना है, अधिक पुराण में कहा गया है कि जो व्यक्ति भगवान के पवित्र नाम का निरंतर पितन करता है, और भक्ती में तल्लीम धरकर दिव्यानन कानूभों करता है, Uसे केवल भक्ती नहीं, तक यहकाए बद्यादी करना है अच्चा बनलकिवारा, इर स्याई इस जान हो भक्त ऐसा है कि आए्से पार्षपरकार की मुख्ती है को मुख्ती के लिए भागत अभी प्र्यास नहीं reभ할 mm कि मैं यह Defi के लावब व हमानें वह ते सब कते लिए खाने खाने के इच्छा नहीं हुण पुरू जब उसका इए लगर तो आपको कु 장 सेरी से अब भक्ति करते हैं तो मुक्ति और ही जाता है ज훈सरी ही तो वो यह सब इन तौ सब्सक्ण थाब दो थाइज में नहीं डी जाती है कुपे चलिंगोिक कष्ण व्र murder नहीं गारच बि rabbits ॽु mention तो जो अल्प बुद्धी है लोग वह मुक्ति के लिए भक्ति करते हैं लेकिन यहां पर क्या पर प्ताया है कि उनको भक्ती की सूयदा यह दो वैपुंत का मतलब किया के जहां पर कोई प्रॉब्लॉम्स नहीं है है कि वैप मतलब नहीं कौन्ठ मतलब तक्लिफ है गुं लगा है कि जिए यह संः हैं जब तक आं वक्तों के शंग में रहते हैं तो आप को कोई प्रकार के अनुभाव हेर बवक्तों का संवित ठोड़के भौतिकता वाधी लोगों के संपर्क में आते हैं पैसे ही तुरंद आप त्रय तापों का अनुभव करना चालू करेंगें। आगे बताते हैं कि मुक्तिकार्थ है भोतिक कलमस से शुटकारा। मुक्त हो जाने पर इस जगत में उसे फीर से जन्मा नहीं लेना पड़ेगा। निर्विशेजवादी अपने अस्तित्व को समाप्त करने के लिए भ्रह्मों में तलीन होना चालते हैं। कि दुश्रिमत भागवतम के अनुसार मुक्ति अपनी सामाने स्तिती को प्राप्त करने का सुभारंब मात्र है। अरजीव की सामाने स्तिती भगवत सिवा में संलगन होना है। आधी पुराण के कतन से ऐसा प्रतित होता है कि भक्त केवल भक्ती में तलीन धहने से संतुष होता है। जिसे जब भगवान को प्रसन्न करेंगे तभी हम प्रसन्न हो पाएंगे। जब भगवान को संतुष्ट करेंगे तो हम भी संतुष्ट हो जाएंगे। लेकिन हम क्या करते हैं ज्यादा तक हम हमारे अपने अपको अलग से संतुष्ट करने का प्रयास करते हैं। प्रयास करते हैं। इसलिए तो कल्यूग में अभी तक खीच के आया है। अबी भी हम जन्मार लिया उसका मतलब क्या है बहुत जन्म काम लोग that है ना हमें अपने सरीर को और सरीर के संबंधियों को संतुष्ट करने का प्रयास कसी ॥ कृत्वी को संतुष करने का अलग-अलग किसी को नहीं कर पाओगे जब तक आप भगवान को संतुष कर नहीं कर रहे हैं इसके पांच में अधिया में बगवत गीता में 29 सोप में बताते हैं कि भोक्ता राम यगता को साम सर्व लोक महेश्वरम सुरुदाम सर्व भूताना ग सभी भूताना मतलब सभी जीवात्मा Cornwall आप जानदि यहीं अगर आप जान लिया कि भगवान ही भुखता है तूही आप संती राप्त पर दो सकते हैं मृत् Episode संति चाहिए ओगला करना है वह कापी जो बुड़े लोग गया जाना साथ पैंस-टार सत्तर हो गया अवे दो बाकरों भोगो दो खरा आटलू आटे इन भोगवा मेट चलिंग सेवा माट भगवा नहीं तो सोक्रा बापरी नक्से ए कुर्ण नदी तमारा माट पूर पुर नदी बागवानी सेवा माट अट भगवाने तमने ट्रस्टी बना गया चाहिए। वेन लॉर्ड इस गिविंग यू मोर देन इस एंट्रस्टिंग यू यह यहाज मेड यू ट्रस्टी कि तम यहनों खोटों के यूग ना करो। यू फैसे जरूरत्रा को मिनिमों लगे साथ में जो पैसा है उसको बड़ा ना चाहिए तो को मेंपने पर दोग्मुन करना चाहिए। तो लक्षमीरान की शिवा में नहीं लग रही है, तो चंचल लक्षमी तो चली जाएगे, ग्यार्टी है, ज्यादा पिके गी नहीं? प्राए करके देखों। भक्तों के बीच स्रीमत भागवतम का पाट स्रीमत भागवतम वैदिक ज्यान का कल्पतरू है वेद का आर्थ ज्यान की आश्म मानो समाज को जिस किसी ज्यान की आवशक्ता है वह स्रीमत भागवतम में पून अतया पस्तुत किया जाए है वैदी क्रंथों में ग्यान की विविद साखाएं हैं जिन में समाज, विज्ञान, राजनिति, आउस्वति तता साहिन्यकला सम्मुगी थे वेदों में इनका तता ग्यान के अन्ने साखाओं का सम्यक वणन मिलता है इसलिए जहां तक अध्यात्मिक ज्यान का सम्मद है उसका अभी सम्यक वणन मिलता है स्रीमत भागवतम को विदों के इन कल्प ग्रुक्ष का पक्व फल माना जाता है जब आम पकता है तो वह उस रुक्ष का सबसे बड़ा उपहार होता है उसी प्रकार स्रीमत भागवतम को विदों क्रुक्ष का पक्व फल माना जाता है अमलं पुराण सरवच्च पुराण माना जाता है अठ्या पुराण है उसमें जिस तरह तोते की चांचों से प्रतम से पका फल अधिक सुस्वादू बन जाता है उसी तरह स्रीमत भागवतम सुपदेव गुष्वामी के दिवय मुक्षेन करने के कारण अत्यंत आस्वाद्यम बन जाता है परिक्सित महराज को जो भागवतम उसका उपदेश किसने कह दा सुपदेव गुष्वामी कैसे दे पहले नीर्वी से स्वादी थे उसमें से फिर वह वक्त बन जाते हैं क्योंकि भागवतम के स्लोग सुनते हैं और फिर वह भागवतम के अधियान करते हैं कि किताजी व्यास देव जी के दौयारा समझते और फिर वह पुरा ज्यान सबको लेते हैं सिवत भागवतम की अभी चितना सिश्य परमपरा से प्राप्त करना चाहिए जब पके फल को रुक्स के उपरी भाग से कई व्यक्ति उपर की साका से नीचे की साका पर हाथ में देकर भूमी पल आते मतलब एक से दूसरे हाथ में तो वह दिरे-दिरे हाथ में देखकर भूमी पल आते हैं तो फल नस्ट नहीं होता है इसी प्रकार जब स्रीमद भागवतम को परंप्रा प्रद्धिश्य पर्मपरा से प्राप्त ज्यान है तो उसको हमें परंपरा सिस्टम से ही प्राप्त करना चाहिए यहां पे आप प्राप्त करना चाहिए कोई व्यक्ति बोले कि में बैठा था मुझे ज्यान हो गया तो ग्यान नहीं भी हो सकता है कुछ ग्यान हो सकता है उसमें लेकिन जो भगवान नहीं दिया है गोहग ज्यान जो गुरु परंपरा से आता है उसे ही स्विकार करना चाहिए क्या ाज के समाज में तो काफी एसे लोग हैं जो अपने आपको इसे गुरु के रूपे प्रस्तूत करते हैं और आपके पैसे लेके चले जाते हैं इसे काफी देखने को मिलते हैं आप के लोगों से हमें बचके रहना चाहिए और गुति लोगों की अदिकारी व्यक्तियों से प्राप्त करना चाहिए जो सास्त्रों के असली प्रयोजन को जानते ढरावा काफी Łोग ने भगफजन की उपर भास्षया करें लेकिन उनका मुल्ण प्रवाजने कृष्णन भगवान की भक्ति देना नहीं था इसलिए उनके भगवद्गीता पढ़के कोई भक्त नहीं बना लेकिन प्रवपाद ने क्या किया यथा रूप भगवद्गीता जसिया है तसी तेना मुड रूपे ऐसा है अलग-अलग लेंग्वेज में उन्होंन प्रवपाद ने क्या कि इसका मुख्य बोलने वाले कौन है भगवान कृष्णा है भगवान कृष्णा है जो लेकिन बाकि सब लोग कुछ अलग समझाते हैं तो जब भगवगीता को आप सही रूपे पढ़ेंगे तभी कृष्णा को प्राप्त करेंगे उसका जो मुख्य उद्देश्चे कृष्णा को प्राप्त करना है भगवान बार बार बदाते हैं लेकिन जो मायावादी भर्ष्णा लिखते हैं या जिसका कुछ अल्ट्रिय ते वह लोग को और आपके अपना मोटव डाव देता है हुआ है ओलो बइन जब से जाधा पढ़ने वाली भगवगीता प्रोकवाद्य क्यों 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 कि क्रिश्णा के साथ भगत जूड़े है जो उसका परपज है उससे हो रहा है बाकी का क्या है थोड़ा बहुत पप उनको भी इतना अच्छा लगा अभी आप समझे के सब्जी लेने गए अच्छी सब्जी मिल रही तो आप अरे वहां पर बहुत अच्छी थ्रेश सब्जी मिलती है यह और गयनिक गिंव अच्छी मिलते हैं यहां पर खाने पीने की चीज में भी हम कहते नहीं तो भक्ति में अच्छा किसी को लगेगा तो आप रिकमेंड करोगे की नहीं इसलिए रूपाजी ने बताया कि उस्तक वित्रण करना चाहिए श्रीमत चैत्र ने महाप्रभु ने संस्तुदी की है कि भागवतम नामक स्वरुशिद्व व्यक्ति के मुख से ही अफिमत भागवतम सीच्टने मनों वियक्ति भागवत से उस तक भागवत समझना चाहिए जो व्यक्ति ने पूनरिप से अपना जीवन भवान को समर्गित किया है तो ऐसे जो गुरु परंपरा में है उनके मुख से उनको भागवत सुनना चाहिए और जो भागवत सुनेंगे तो हमारे रदय के जो संसय है उसारे दूर हो जाएंगे जो पैसा लेके कथा करते हैं तो ऐसे कथा कारों से हमें दूर लेना चाहिए इसे बड़े-बड़े नाम रहते हैं तो पैसे लेके कथा करते हैं कि नहीं लाग को रुपे लेते हैं स्टेज पर उनसे सुनने का कोई फाइदा वहां पर अच्छा लगे आ रहे मजा आ गया पाटी हो गया लेकिन जैसे आप घर पर जाएंगे ना तो को मज मजा निकल जाएगा आपका क्योंकि वह अर्थो पाजन के लिए कथा करते हैं कि इसलिए जो ब्रह्मचारी है सन्यासी है या गुरुष्त है लेकिन जो सुद्ध्वक्ति में लगा हुआ है उसके मुख से ही हमें कृष्ण करता को सुनने का प्रयास करना चाहिए लिए भागवत्म का आस्यासी गर्वाथ्ण करना चाहिए है मुखत पूरुस के लिए उस्लिए गुवर स्वामी में बढू से ही मुखत पूरुस थे हैं तो उनको तासिर वाजन था प्रावाफज के शनते हैं उनके पीछे वो चले जाने गर्षोरक सोड़ते उनके पीछे वेर्वियास जी उनके कुछ सुझ पहीं सुनाजा है। यू सुनते उनको लग ता रहे ये तो बहुत मधुर शोरते है। तो वो ते किस ने बदा है? दो अपके पिता जी ने बदा है, तो आपस आ जाते हैं पुरा भागलतन उनसे. तो पिता, पुत्र का संबंदे, पती, पत्मी का संबंदे, वो भी सब भक्ती के संबंद में होना चाहिए. उसे फाइदा क्या होगा आप घर में भी बंधन में नहीं रहोगे इसे तो पत्नी त्रास दे सकते हैं बच्चे त्रास दे सकते हैं परिशान कर सकते हैं लेकिन जब भगते रहेंगे सब तो फिर धीरे धीरे आनंद देंगे आपको मंदीर में ऐसे भी काफी पैरेंट्स आते हैं जिनके बच्चे साधू हैं बहुत रश्ण रहें कितने लोगों ऐसा लगए बच्चों को साधू बनाना चाहिए हैं कुछ अभी तो आध उपर कर देंगे कहने का मतलब क्या है कि अगर उस बन रहा है तो बने देना है उसको बनाना नहीं है लगन करे जिता यह तो पत्नी ने चोड़ी साधू नहीं 17 बनाता है पहले बन जाहे तो ठीक है वो फिल पतनी बुले कि पती बहुत राज दे रहा है उसको साधुबना देते हैं ऐसा नहीं करना है आपको ग्रोस्त जीवन में रहके करना है लेकिन अगर कोई बच्चा है ब्रह्मचारी जीवन जतित करना है तो उसको आपको सपोर्ट करना चाहिए ये रेट रेसे उसमें तुझे दौड़ना ही है फर्स नंबर का चुवा बनना है ऐसा मत करो उचे लाद उसको जिने दो कि उन भहुतिक जीवन भी जीना है तो भी उसको तुझा सा समयच चाहिए आगे बताते हैं कि स्रिमत्भागवत्म की आश्वाधन के बादी महान भग्त बने इसलिए प्रिश्ण भावना उरुत में अग्रशन होने के इच्छो व्यक्ति को स्रिमत्भागवत्म की तातपर एक आश्वाधन प्रामानिक भक्तों की व्याख्या से ही करना चाहिए इसलिए यद्यपी हम लोग अभी सुद्ध नहीं है चुंकि हम उस तर पे नहीं है लेकिन प्रोपाज जी ने हमें और दिया है कि आपको इस हास्त्रों का अध्यन करना चाहिए प्रवचन करना चाहिए इसलिए उनके आदेश पे हम लोग प्रवचन कर रहे हैं और जैसे कि हम प्रवपात के पुष्टक से पढ़ रहे हैं सुन रहे हैं तो हमारी सुद्धी हो रही है मेरे अंदर ऐसा पावर नहीं है कि मैं आपको कुछ बता हूँ और आप सुद्ध हो जाओं लेकिन मैं अभी क्या कर रहा हूं कि प्रवपात के आदेश पे गुरु माराज के आदेश पे में उनका जो बता हुआ ग्रयान है वो मैं आपको दे रहा हूं तो इसका बेनिफिट म से घ्रिशन पुस्तग और अन्य पुस्तग है तो आप बढ़ सकते हैं पर सकते हैं कि उसके लिए ऐसे कुछ नहीं कि कुछ अपने को बहुत बड़ा गुरु बनना है यह महान पंडित बनना है सब जरूरी नहीं है आपको कुछ आपको शोलन हो समझते हैं उसमें गुजरा लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं. तो एक पड़िया, ज्यादा हो पड़िया. कितना पड़ना है? जब भूग लगे, थो एक पड़ लेने का प्रेज merger, बात में खाना-खाने का, इसी रास्ता है का नहीं? छोटा पेज रहे हैं एक पेज पढ़ने का बुला है आपने थोड़ा बुला है कि बड़ा पेज पढ़ना है कुछ पढ़ो उसके बाद भोजन प्रापता करो तो दीरे-दीरे क्या होगा रूची आ जाएगा आप सही कि नहीं थीरे थीरे उनका मशल बिल्डिंग होता है तो ॆसे ही भक्ती दीरे ती्रें दीते ही हृँ स्रीमत भागवतम में सुपदे गुश्वामी सिकार करते हैं कि यद्य भी वे निराकार ब्रह्मों के प्रति अधिक आक्रुष्ट थे हम अभी मुक्त नहीं है इसलिए हम थोड़ा सा एक्रुष्ट हो गए भाव यह है कि व्यासदेव भी स्वरुपसिद्र पुरुष्टे और उहोंने अपना पक्व दिवयक ज्यान सुपदेव गुश्वामी को उपर कथिद विदी से प्रत्यक सरुप से प्रदान किया तो मतल तो उनका संब्द्र क्या है ऐसे हम देखेंगे तो पिता-पुत्र वाला नहीं है यहां पर गुरुष्ष्य वाला है तो हमें भी हमारे जो आस्रीत है ज़र में आस्रीत का मदब क्या है हमारे आस्रीत क्या क्या है पती है तो पत्नी है बच्चे है माता-पिता है सब आस्री मेरे से जलदी उड़ जाते थे सुबह में, साड़े चार बजे उड़ जाते थे साड़े चार बजे उड़के सोला माला कर लेते थे, पूरा भगवगीता पढ़ लिया, पूरा भागवतम जो अठरा भूक से वो पढ़ लिया, छेतनी चरीता मुरुद्वियों ने पढ़ाई चालो कर लिया थे, लेकिन उसके बाद कैंसर हो गया और वो पूरा पढ़नी पा उनके आसिरवात से ही आपको भक्ती मिलेगी, समझ देगा, तो जारे देखो दारे करो प्रिष्ण उपदेश करो, जिसको मिलो उसको प्रिष्ण उपदेश करो, थोड़ा फेवरेबल लगे, अभी हमारे वहां प्या कोई भी आता है, मिलता है, मुस्लिम भे उसको भी उप एसा किसी को डिस्क्रिमिशन जो तबा सुनने वाला है उचको पता रहेगा, तो अल्ला का तो नाम लेगा, समझ रहे हैं, तो जाके कुरान दो पड़ेगा, बैबल दो पड़ेगा, जो भी धर्म का पालन कर रहा है तो धर्म में निष्ट हो जाएगा, और जितने लोग ज् प्रगत भक्तों की संगती करना, इस बड़ेगा, सुद्ध भक्तों के समाज में स्रीमत भागतम की व्याख्या करने का महत्वा, सवनक रूसी ने नहीं शाराणियां की सभा में, सूद गोस्वामी की उपस्किति में बगदा था, सूद गोस्वामी ने पुस्टिक की थी कि यदि कोई क्षान अगर के लिए भी भगवज भक्त की संगती करने का आउसर लाव करता है, तो विशेश क्षान इतना मुल्यवान होता है कि स्वर्ग तर पहुंचने वाले भवसागर से मुक्ष दिलाने वाले पुन्य कर्म भी उसकी तुलना नहीं कर सकते, दूसरे वक्तों की संगती दिव्य रूप से इतनी मुल्यवान होती है कि कोई भी भवतिक सूप इसकी संगता मतलब इकवल नहीं है, नहीं कर सकता है, अरी भक्ती सुदोय दय में प्रलाद माराजय वानुके पीता हिरने कश्य पुका एक वात आना पाता है, उसमें हिरने कशिव प वुस्प जैसे भगवत भक्तों की संगती करते हैं, तो हमारे रदै स्वच्च है, और यह भी वैसे ही घटना घटेगी, इस प्रसंग में जो दूसरा वधारन दिया गया है, यह कि यदि पूरुस विर्यवान है और स्त्री रोगी नहीं है, तो उसके मिलन से घर्वधारन ह होगा, इसी तरह यदि अध्यात्मिक ज्ञान का ग्राहक और उसका दाता दोनों निष्ठावन तथा प्रमानिक है, तो परिणा उत्पनों, तो इसलिए अच्छे गुरु को नहीं करना चाहिए, जो परंपरा में लगे हुए, आगे बताते हैं भगवन नाम का संकीरतन, सि उत्देव गुस्वामी महाराज परिक्षित को बदलाते हैं कि हे राजन, यदि कोई व्यक्ति हरे कृष्ण महामंद्र संकीरतन में पूरी तरह सहलू लगता है, तो यह समझना चाहिए कि उसने परम सिद्धावस्था प्राप्त कर दिए, इसका विशेश रूप से उलिक ह हुआ है, कि अपने कर्मों की फल इंच रखने वाले कर्नी प्रम पुरूbeiten से ट आदात्मों की इंच रखने वाले ज्यानी योग शृढ़ेश योगी जन महामंद्र की कृतन मातर से समस्ते सिद्धियों के फल प्राप्तर कर सकते हैं, लेकि वह नहीं करेंगे, क्योंकि वह प्रयुक करते हैं उसका जो है कि वह पहले निसिद हो चुका है वे मुक्ताकमा थे इस असे बात को ही कर नहीं आत्मक न पर्लें पर मैंकां। कर दिए आणी कि आपको बफ्टि में रुचि गरवाह जाये गाई तो कर्म bubble में लगे हैं कि एसे लोग हैं कि जो भाक्ती में लगा है मतलब वह सब स्टेज पास किया हुआ जो 10 में आ गया है व अध़ीं आदध का ल्यवल मतलब वह नाई तक क्लियर हुआ है उसका उसका उस से फिर से करवाने के आवश्यक्ता नहीं है इसी बात की पुष्टी आदी कुराण में कृष्णा द्वारा की गई है कि अर्जुन को सम्मोधित करते हैं कि जो व्यक्ति मेरे दिव्य ग्यान की कृतन में लगा रहता है उसे सदा मेरी संगती में दहां मान लो मैं तुमसे सपस पुष्णा मंद्र का किर्टन उसी व्यक्ति के उठों से उठों पर रहता है जिसके अनेक जन्मों तक वास्वदेव की पुद्या की आगे यह भी कहा गया आगे भगवान की पुष्णा नाम साक्षाथ भगवान में कोई अंतर नहीं होता है फलता है पूनता सुद्धता पुष्णा यह भगवान में ही भगवान की समान कोण है पूवित्र नाम न तो भहतीग ध्रनी आहे उसमें को बहुती कलमस रहता है जो व्यक्ति अपनी इंद्रीओ को शुद्धन नहीं किये प्वीत्र नाम का नेरपराद किर्धन नहीं कर सकते हम लोग निरंतर नहीं कर हरे कृष्णा जिसका वेहिकल बाहर है वो ले लिजी वहां से बाहर वेहिकल रखाया ले लिजी चैतने महाप्रभू ने रदय की धूल साफ करने के लिए सबको हरे कृष्णा मंद्र का खिर्टन करने की सलादी है यदि रदय की धूल साफ हो जाए तो मनुष्य पवित्र नाम के महत्रों को वास्ताव में समझ सकता है जो व्यक्ति इस धूल को अपने रदयों से हटाना नहीं चाहते अपितु अपने उसे उसी तरह रहने देता है तो वे हरे कृष्णा मंत्र के खिर्टन का दीवयफल प्राप्ता नहीं कर सकते है तो हमें कहें थोड़ा से अपने धूल के प्रती अटेश्मेंट है यार बहुत किमती धूल है बहुत जन्मों से इखटा की है तो उसको जाने नहीं देना है ना इसलिए हमें प्रॉब्लम ह से इखटा किया है ना बहुत मेंनत करके धूल इखटा की आय एकटा किया है कोई चीज तूर जाते थो उससको भी हम भंगार को भी रखते हैं कि पुरते हैं उसको सायथ काम में आज है यह तो बहुत जन्मों की धूल है नहीं कर सकते हैं अताय हरेक को भगवान के प्रती सेवा विक्षित करने के लिए प्रसाहित किया जाना चाहिए क्योंकि इससे निरप्राद भाव से किर्टन करने से सहायता मिलेगी। इस तरह गुरु के मारद दर्शन में शिशक को सेवा करने का और साथी हरेक्रिष्ण मंद्र के किर्टन का प्रशिक्षन दिया जाता है। जो ही मनुष्य में रागानु भक्ति भाव का विकास होता है तो वह महामंद्र के पवित्र नामों की दिविये फक्रुती को तुरंत समझे। लास में बदाया है कि मत्वरावास। बद्वुकुरान में मत्वुरयाद्वारका जैसे कवित्र स्थानों में निवास करने के महत्वका वणन विलता है। इसमें यह कहा गया है वे 593 स्थानों की आत्रा करने का अर्ध है भवबंदन से चुटकारावद लागान। अब याप तिर्ट से आत्रा करने के रूची कब होगी, कि आपको यहां का भोतिक जीवन से रूची कम होगी, यह तो आप जाएंगे, तो वो आपके रूची दिखाता है, कि आपको इसमें से निकलना, तब ही तो आप भू करेंगे, तो इसका मलत क्या है? भवबंजन से चु पाएंगे ब्रह्म भूत यानि कि मोख सवस्ता प्राप्त करने के बाद मनुष्य भक्ती में और अधिक अग्रसर हो सकता है इस तरह भगवान की दिव्य प्रेम मही भक्ती की यह प्राप्ती ही जीवन का लक्षम है और जो व्यक्ति मत्धुरा मंडल में कुछ क्षण भी इवन मुक्षों का इच्छाव एवन आकांख्षाव से उद्धार करने वाली है मत्रौवन भक्तों की इच्छाव को अवश्य कुरा करेगी जो केवल भग्वश भक्ती में ही तलिन धने की आकांख्षी है वैदिक शाहित्य में भी यह कहा गया कि वैसी विचित्र बात है क मतुरा में एक दिन भी वास करने से मनुश्य को भगवान की प्रती दिवय प्रेम भाव उत्पन हो जाता है यह मतुरा भूमी अवश्य ही वैकुन्थ दाम से अधिक गरी है यह दिए बैटर देन दवेकुंट तो इवन जो वेकुंट दाम है उससे भी भगवान जहां पर दिला किया वह अथुरा भूमी तो बुरुंदावन उसमें आजाते है वास का मतलब क्या है पूरा हो बुदावन का जो एरिया है पूरा उसको धाम बुला जाता है तो आज हम कितने रखते हैं रे किश्ञा किसी को प्रास्चां या рок पूसकते हैं है रे लोग के अप doesn't करते है तो पर ना चाहिए ब्लंगा जमरल करने संदे से हरी नाम नाम और अपाए घ्रॉब कैसल को करना हाया कोखे है को ह होग से से ये कटीघ से कती को खोने कृण्यव Sun कुछ एनॉंसमेंट है तो कर सकते हैं तब तक कोई प्रस्मेंट है तो हम डिस्कस कर सकते हैं कुछ एनॉंसमेंट है हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, क्रिष्णा, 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 हरे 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 राम, हरे राम, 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 हरे हरे